किसान भाइयों नमस्कार, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। तो किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मात्र दो सौ रुपये से लेकर दो सौ पचास रुपये में आप एक एकड़ में कीटनाशक का प्रयोग कर सकते हो। तो दोस्तों, ऐसी कौन सी कीटनाशक सबसे सस्ती और सबसे महंगी होती है, तो आपको कौन सी दवाई लेकर आना है जो कि आपके लिए और आपकी फसल के लिए और कम खर्चे में आपका ज़्यादा फ़ायदा हो, तो ऐसी दवा के बारे में हम बताने वाले हैं। तो दोस्तों, आप हमारे वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए और दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए ताकि सभी को ये जानकारी मिल जाए। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हो, अभी हमारी ये सोयाबीन जे एस बी चौंतीस है और यह अभी फूल वाली अवस्था में आ गई होगी। दोस्तों, फूल वाली अवस्था जब सोयाबीन की आ जाती है तब इसमें सभी प्रकार के रस चूसक, सफ़ेद मच्छर एवं सेमी लुपर इल्ली, तंबाकू इल्ली एवं अनेक प्रकार के कीटों का प्रकोप इसमें देखने को मिलता है। तो दोस्तों, इस समय अगर आपने स्प्रे नहीं किया तो आपके ये इल्लियाँ फूलों को काट देगी और जब फलियाँ बनेगी तो फलियों को भी नीचे गिरा देगी, जिससे कि आपकी पैदावार कम हो जाएगी। दोस्तों, अगर हम कीटनाशक की बात करते हैं तो मार्केट में बहुत प्रकार के कीटनाशक आते हैं, अलग-अलग कंपनियों के अलग-अलग कीटनाशक आते हैं। दोस्तों, कुछ कीटनाशक महंगे होते हैं, कुछ सस्ते होते हैं। अगर दोस्तों आप दुकानदार के पास जाते हो और बोलते हो कि हमें इल्लियों के लिए कुछ दवा चाहिए तो वो आपको महंगी वाली ही दवा देगा, क्योंकि दोस्तों कि दुकानदारों को तो क्या अपना माल बेचना होता है और जो महंगी दवा होती है उनमें उनका मार्जिन भी ज़्यादा होता है, इसलिए अगर आप दुकान पर जाते हो तो आपको महंगी वाली ही दवा देंगे। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको सबसे सस्ती मात्र एक एकड़ में 200 से 250 रुपये के खर्चे वाली फस कीटनाशक के बारे में इस वीडियो में बात करूंगा। दोस्तों, जब सोयाबीन की फूल वाली अवस्था में जब आप पहला स्प्रे करते हो उस समय पर आपके खेत और आपकी फसल में जो इल्लियाँ होती हैं वो, वो बहुत छोटी-छोटी इल्लियाँ होती हैं। तो दोस्तों, उस समय पर अगर आप सस्ती वाली कीटनाशक और का प्रयोग करते हो तो भी आपको ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिलता है। तो दोस्तों, मैं आपको सस्ती वाली कीटनाशक का केमिकल बताता हूँ। प्रोपेनोफॉस चालीस परसेंट प्लस साइपरमेथ्रिन फोर परसेंट इससे के फॉर्म में उपलब्ध होता है। दोस्तों, यह वाला टेक्निकल आप मार्केट में जाकर बोलना तो वो आपको बताएगा अलग-अलग कंपनियों की दवाएं। तो दोस्तों, आप किसी भी अच्छी वाली कंपनी की दवाई लाकर अपने फसल में प्रयोग कर सकते हो। दोस्तों, अगर इसके डोज की बात करते हैं तो आपको एक एकड़ में 200 लीटर पानी लेकर उसमें से 300 एम एल दवाई मिलाकर आपको प्रति एकड़ स्प्रे करना है। या दोस्तों, अगर आप 15 लीटर पानी में 15 लीटर वाले स्प्रे पंप के साथ छिड़काव कर रहे हैं तो उसमें आपको 25 से 30 एम एल प्रति पंप लेकर स्प्रे करना है।
दोस्तों, अब हम आपको दूसरे स्प्रे की बात करते हैं। जब फूल से फलियां बनना प्रारंभ हो जाती है तब आपकी फसल में वापस कीट और इल्लियाँ का प्रकोप होने लग होने लग जाता है, तब आपको दूसरे स्प्रे की आवश्यकता होती है। दोस्तों, अगर आपने पहले स्प्रे में जो दवाई कीटनाशक प्रयोग किया है उसका आप दोबारा स्प्रे में उस कीटनाशक का प्रयोग कदापि ना करें, आपको इसके रिजल्ट अच्छे नहीं मिलेंगे और आपकी इल्लियाँ भी नहीं मरेगी। तो दोस्तों, आपको दूसरे स्प्रे में लेना है सिजेंटा की Alika, जो कि दोस्तों उसके अंदर थायोमेक्साम प्लस लेमड़ा होता है। तो दोस्तों, लेमड़ा सभी प्रकार की इल्लियों को रस सूचक और इसके अलावा गटर बीडर, रिंग कटर सभी प्रकार के ये इल्लियों को ख़त्म कर देगा। अगर दोस्तों इसकी डोज की बात करते हैं तो 100 एम एल प्रति एकड़ आपको इसका डोज लेना है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम इसमें 15 लीटर पंप वाले की बात करते हैं तो उसमें आपको 10 एम एल प्रति पंप डालकर आपको स्प्रे करना है। और दोस्तों अगर इसके रेट की बात करते हैं तो इसका रेट आपको एक एकड़ का रेट पड़ेगा आपको दो सौ पचास रुपये। मात्र दो सौ पचास रुपये में आप इसका स्प्रे कर सकते हो और आप अपनी फसल में कीटों से मुक्ति पा सकते हो। दोस्तों अगर इन दोनों स्प्रे और सस्ते दवाओं का अगर आप अपनी फसल में प्रयोग कर सकते हो तो आप एक एकड़ में पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये आप बचा सकते हो। तो दोस्तों यही थी आज की जानकारी। यह जानकारी कैसी लगी? यह जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। हम मिलते हैं नई वीडियो में। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।